अपने उस्पे पहले वाली विडियो में हमने अपने जो प्रोड़क्स थे वो अपने व्रसटोर डेतबेस में अट कर दिये थे यह मैंने behind the scenes कुछ और प्रोड़क्स भी अट कर दिये थे अब हमने यह product retrieve कराने है और अपने is main page पर display कराने है तो चलते हैं अपने code editor में हमें जाना है अपनी home.js की file में कुणके यहाँ पे हम products render कराएंगे तो सबसे पहले हम क्या करते हैं एक state बना लेते हैं products की इसके लिए हमें use state require होगा products की जो state है वो by default एक empty array होगी इसके बाद हम एक function बना लेते हैं गेटिंग products function और इस function में हम अपने जो products है वो firestore से retrieve करेंगे यह एक asynchronous function होगा यह एक asynchronous function है क्योंकि यह जो line है यह कुछ time लेगी complete होने में जो get का method है यह हमारे इस collection से products के collection से तमाम data retrieve करेगा तो of course यह कुछ न कुछ time लेगर complete होने में तो इसलिए हमने यहाँ पर async लगाया है और यहाँ पर हमने await का keyword यूज किया है जो fs है यह मैंने already import किया वा था config कि फाइस है अब हम यहाँ पर एक empty array बनाएंगे then उसके बाद हम use करेंगे for off loop अब इस products के variable में मेरा जो भी data था वो आ गिया है using this line इसके बाद इस snap में products.docs जहाँ पर use हुआगा है और इसकी एक property है docs जिसमें तमाम documents यानि जितने भी मेरे पास products है वो आ जाएंगे using product.docs तो जितना भी data है वो इस snap में आ जाएगा अब हम क्या करेंगे while data equal to हम कर सकते हैं snap.data तो जितना भी हमारे पास document का data होगा वो इस data के variable में save हो जाएगा हमें id की भी need होगी तो यहाँ पे मैंने एक id भी add करा दी है इसी चीज़ में अब जो भी हमारे पास data है वो हम अपने products array में save करा सकते हैं using push method अब हम if की condition use कर सकते हैं कि जब products array की जो length है वो equal हो जाए products.docs.length के तो क्या कर दो set products कर दो तो इसमें पास करा दिया हमने products array तो अब हमारी यह जो state है इसमें तमाम data आ जाएगा fire source है अब हमें simple एक use effect को hook यूज करना है और इसमें हम यह अपना function trigger करा देंगे अब जो भी हमारे पास data है वो इससे products के products की state में आ रहा है तो इसी basis पर हम क्या करते हैं सब्सक्ते पहले में इसको हटाता हूँ और एक break tag यूज करते हैं हम आपे और इसके बाद हमें condition लगाएंगे कि जब हमारी products dot length greater than zero हो तो return कर दो यह वाला html और इस products box में हम रेंडर करा देंगे अपना products क कंपोनेंट और इसमें हम pass करा देंगे अपनी products की state इस condition का मतलब यह है कि जब हमारी products की state में जो भी documents है यानि जो भी products है उनकी length होगी greater than zero इसका मतलब हमारे पास products है और अगर हमारे पास products नहीं होंगे तो हम condition लगाएंगे products.length less than one इसका मतलब हमारे पास products है ही नहीं तो हम क्या करेंगे यह वाला section return करेंगे इस पर मैं लिख देता हूँ simple please wait कि जो हमारा products retrieve करने का code है वो एक asynchronous task है तो immediately हमारे पास जो data होगा data available नहीं होगा हमारे पास तो उस सूरत में हम यह वाली condition render करा सकते है उसमें मैंने simple लिख दिया please wait अब हमने अपने products component में products की state पास करा दी है तो हम यहाँ पर receive कर लेते है products की state और यहाँ पर मैं simple console.log करा जाता हूँ products चल के देखते हैं अपनी application और यहाँ पर मेरे पास यह वाली condition चल रही है क्योंकि मुझे यह production component मिल गया यहाँ पर individual product, individual product 2 तो इसका मतलब मेरे पास जो data है वो retrieve हो गया है यह मैंने console किया तो मेरे पास एक error receive हुआ और इस error में मेरे पास तमाम data मौजूद है तो अब हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं इस return के quote को हटाते हैं और इसको कर देते हैं comment यहाँ पर मैं अपने products पर यहाँ पर मैं अपने जो products का error है उस पर map का statement चलाऊँगा और as a callback हम ले लेंगे individual product और यहाँ पर हमें क्या करना है यहाँ पर हम अपना जो product है उसको display करा सकते हैं नेकिन यहाँ पर मैं एक component बना लेता हूँ और उस component के अंदर मैं अपना products का html लिखुआ है तो यहाँ पर एक component बना लेते हैं हम individual product.js यहाँ पर हम individual product को import करते हैं और यहाँ पर रेंडर करा देते हैं individual product इसमें हम pass करा देते हैं की की must है और की हम क्या provide करेंगे individual product.id और इसके बाद individual product as a prop pass करा देते हैं अब हम चलते हैं अपने individual product में और यहाँ पर receive कर लेते हैं individual product यहाँ पर हम कराते हैं console चलकर देखते हैं अपनी application इस page को मैं करता हूँ refresh और यह मुझे बोल ला है कि मैंने कहीं इस्पैनि में श्टिक किया है नहीं everything is just fine और यह मुझे console में data मिल गया है कमाम जो products हैं वो मुझे individually receive हो रहे हैं तो अब जब मुझे data मिल गया है तो मैं अपना जो product है उसका जो HTML है वो यहां पर मैं लिख सकता हूँ तो जो product का HTML है वो मैं simple copy paste कर रहा हूँ यहां से और यहां पर मैंने करा जिया paste यहां पर मेरे पास एक parent div है जिसकी class है product उसके अंदर मेरे पास एक div है product image और इसकी जो source है वो क्या है individual product dot url इसी तरह एक है मेरे पास product text और इसकी एक और separate class है title इसमें क्या है individual product और dot title इसी तरह मेरे पास क्या है description है और price है इसके बाद मेरे पास एक button है handle add to cart इसको मैं for now हटा जेता हूँ और चल के देखते हैं अब अपनी application तो आप देख सकते हैं कि जो हमारे products है वो retrieve हो गए है तो दोस्तों आज की video से बस इतना ही उमीद करता हूँ आपको video अच्छी लगी होगी comment section में अपना feedback देना ना भूलेगा अब अगली video में हम क्या करेंगे यह जो add to cart के buttons है मेरे पास इस पर एक function trigger करेंगे और यह function क्या करेगा हमारा जो भी product होगा वो हमारे fire store में एक separate collection मनाएगा जो user का एक cart है उसके collection मनेगा और यह जो products है उस collection में add हो जाएगे है तो अगली video में मिलते हैं add to cart के functionality के साथ उस वक्त तक के लिए अल्ला हापिस झाहाई जाई शाल्यद यह जाएगी लोगे है झा precious